हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे one pound eggless butterscotch cake, जिसके लिए स्पॉन्ज को मैंने हमेशा की तरह कढ़ाई में बेक कर लिया था। ये डेढ़ सौ ग्राम premix के साथ मैंने एक कप दूध लिया था, दो चम्मच sunflower oil और इसमें butterscotch aroma का यूज़ करते हुए मैंने इसे थर्टी मिनट के लिए बेक कर लिया सिक्स इंच के केक मोल्ड में। और ठंडा हो जाने के बाद मैंने इसकी दो लेयर में कट लगाई, क्योंकि ये हमारा वन पाउंड है। अगर इसकी लेयर ज़्यादा बढ़ाते तो इसमें क्रीम ज़्यादा जाती, इसलिए यहाँ सिर्फ दो लेयर में मैंने कटिंग लगाई और लगभग दो चम्मच इसमें मैंने यूज़ किया butterscotch crush और क्रीम 200 ग्राम गई है, उस 200 ग्राम क्रीम को हम इसमें कवर करने वाले हैं। तो यहाँ इस तरह से हमारी one pound eggless butterscotch cake ready हो जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं हमेशा की तरह मैंने टॉप वाले लेयर को पलट करके लिया है। ये थोड़ी सी दरारें आ गई क्योंकि एकदम गर्म थी, मैंने फ़ैन के नीचे से रखा। ये मेरी इमरजेंसी वाली ऑर्डर थी जो मुझे एक घंटे में देना था। तो यहाँ इस तरह से मुझे इसे थोड़ा सा ठंडा करके फ्रिज वाले पानी से सोकिंग करनी पड़ी। और यहाँ इसकी क्रम कोटिंग लगा ली है मैंने। इसमें ढेर क्रीम नहीं जाएगा, अगर ज़्यादा क्रीम हम लगाएंगे तो हमारा क्या होगा, ये 600 से 700 ग्राम तक चली जाएगी। एक्चुअली वन पाउंड के ऑर्डर में अभी ही ये 500 ग्राम से ज़्यादा हो गई, क्योंकि जहाँ ये केक जा रहा है वो मेरे रेगुलर क्लाइंट है। तो जो रेगुलर क्लाइंट होते हैं उनके लिए आपको कुछ स्पेशल हमेशा देखना पड़ता है, करना पड़ता है। तो इस तरह से आप एज अ Homebaker जब भी किसी ऑर्डर को कंसिडर करते हैं तो रेगुलर ऑर्डर को इस तरह से कंसिडर करें कि बार-बार आप ही के पास वो ऑर्डर आए। और यहाँ इस तरह से हमें क्या करना है, क्रीम से ढक लेना है, कवर कर लेना है अपने केक को। और इतनी हड़बड़ी में दो-दो केक मुझे आज देना था और एक घंटे का ही समय मिला था। फिर किसी तरह मैंने दो तरफ चूल्हे में चढ़ा दिया दोनों स्पॉन्ज को और पहले क्रीम को बीट कर ली, बाकी की तैयारियां कर ली। तो आप भी कोई भी इमरजेंसी वाली ऑर्डर ना छोड़ें, कभी नहीं सोचे कि एक घंटे में कैसे होगा, ज़रूर होगा। बस अगर आप ओवन में बेक करते हैं तो और जल्दी हो सकता है। चूँकि मैं जुगाड़ू काम करती हूँ इसलिए मैंने कढ़ाई में ही बेक किया है और कढ़ाई में ही करती हूँ। तो यहाँ इस तरह से आज मैंने एक अलग टाइप का मुझे बेकरी शॉप में नोज़ल मिला तो मैं लेती आई। ये Ruffle nozzle है। तो पहली बार इसे काम करने पर ये देखिए क्या हाल हुआ मेरा। <laughs> कहीं बहुत अच्छा इसका इफ़ेक्ट आया और थोड़ा सा लास्ट में मैंने बिगाड़ दिया क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रहा था, मुझे लग रहा था कि मैं समय पे दे पाऊँगी कि नहीं। तो काफ़ी डर डर के मैंने ये ऑर्डर एक्सेप्ट किया था। और यहाँ इस तरह से बहुत ही सिंपल सी केक डेकोरेशन लगा के मैंने इस केक को भी टाइमली दे दिया। और एक रेड वेलवेट केक की ऑर्डर थी, वो भी मैंने टाइम से बिफोर ही ऑर्डर कर दिया, डिलीवर कर दिया, सॉरी। <laughs> तो इस तरह की रेसिपी के लिए बने रहिए, मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।